नमस्कार, मैं हूं Jay Kumar और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel thepointofstudy पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बिहार के 19 लाख मजदूरों को मिलेंगे पचपन सौ रुपये इसके बारे में। तो फ्रेंड्स, आज का न्यूज़पेपर यह है और यहाँ पर आपको पूरी जानकारी हम देने का प्रयास करते हैं इसके माध्यम से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख रहे हैं आप, श्रम संसाधन विभाग कर रहा है विचार, निर्माण कार्य ठप होने से कामगारों की स्थिति है खराब, इनके पास कोई विकल्प भी नहीं। उम्मीद है कि 19 लाख मजदूरों को मिलेंगे पचपन सौ रुपया। तो फ्रेंड्स, आइए इसी के बारे में आज पूरी चर्चा करते हैं और इसके बारे में जानने का प्रयास करते हैं कि यह किन मजदूरों को मिलेगा और कब तक यह लाभ मिलेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख रहे हैं भवन निर्माण से जुड़े 19 लाख से अधिक कामगारों को सरकारी राहत मिलने के आसार हैं। सरकार इन्हें कपड़ा व चिकित्सा मद में सालाना मिलने वाले पचपन सौ रुपया इन्हें जल्द अग्रिम मिल सकता है। कोरोना के कारण काम से वंचित लोगों को आर्थिक सहायता देने पर मंथन चल रहा है ताकि लॉकडाउन में इन्हें भुखमरी का संकट न हो। साल में एक बार मिलने वाले सरकारी सहायता इसी लॉकडाउन में देने पर मंथन चल रहा है। भवन निर्माण करने वाले राजमिस्त्री हो या मजदूर, कारपेंटर हो या प्लम्बर, सरकार इनका निबंधन करती है। बिहार में ऐसे निबंधित मजदूरों की संख्या 19 लाख से अधिक है। कोरोना के कारण ये ये जितने भी तमाम कामगार बिना काम के हो गए और जो भी कोरोना अलर्ट के कारण जितने भी कामगार काम कर रहे थे बिना काम के, इन्हें उलझन है। इसमें कोई कई के समक्ष भुखमरी का भी संकट उत्पन्न हो गया है। रोजाना काम करने के बाद ही इनका जीविका चलती थी। अधिकतर के पास जीविका के अन्य विकल्प ही नहीं है। श्रम संसाधन विभाग इन कामगारों की स्थिति पर नज़र बनाए हुए हैं। चूँकि भवन निर्माण से जुड़े कामगारों में अधिकतर युवा ही होते हैं और इनके पास कोई राशन कार्ड भी नहीं है। इस कारण बिहार की ओर से, बिहार सरकार की ओर से मजदूरों के हित में यह घोषणा की गई है। और जो भी बिहार सरकार पहले घोषणा की थी उनमें से किसी मजदूर को लाभ नहीं मिल पा रहा है, इस कारण से इस पर जोर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आइए जानते हैं एडवांस के तौर पर मिलेगी राशि। और यहाँ पर देखिए, तीन हज़ार रुपये सालाना सरकार निर्माण मजदूरों को चिकित्सा मद में देती है। तीन हज़ार रुपये सालाना वार्षिक दर से सरकार निर्माण मजदूरों को चिकित्सा मद में देती है। एडवांस के तौर पर मिलेगी राशि। और राज्य के 19 लाख से अधिक कामगारों को पोशाक मद की राशि एडवांस के तौर पर मिल सकता है। इसके अलावा इन्हें सालाना चिकित्सा मद में प्रति कामगार तीन हज़ार दिया जाता है। ये राशि भी इन लॉकडाउन में दी जा सकती है। वैसे सरकार चाहे तो कामगारों को इसके अलावा भी पैसा दे सकती है। उल्लेखनीय है कि श्रम विभाग के पास श्रम अधिभार यानी लेबर सेस होता है। सरकार और गैर सरकारी निर्माण पर एक फीसदी का सेस तय है। सरकारी स्तर पर होने वाले निर्माण में ही विभाग को हर साल करोड़ों मिलते हैं। विभाग के पास अब भी पंद्रह सौ करोड़ रुपये से अधिक जमा है, जबकि इन कामगारों को काफ़ी कम पैसे में ही आर्थिक सहायता मिल जाएगी।
इसके बाद है, विभाग खुद जारी कर सकता है आदेश। विभागीय अधिकारियों के अनुसार विमान भवन सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड के तहत इनका निबंधन होता है और बोर्ड विभागीय मंत्री के ही अधीन है। बोर्ड अगर कामगारों को कोई सहायता देना चाहे तो उसके लिए कैबिनेट में जाने की आवश्यकता नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख रहे हैं, बोर्ड यदि कामगारों को सहायता देगी तो इसके लिए उन्हें कैबिनेट में यह प्रस्ताव पास नहीं कराना होगा। वह सीधे इस अपने परियोजना से किसान जो भी मतलब मजदूर कारपेंटर हैं, इसको लाभ दे सकते हैं। केवल सरकार के संज्ञान में इस मामले को लाने की औपचारिकता है। विभाग खुद इसका आदेश जारी कर कामगारों को आर्थिक सहायता दे सकता है। इसी साल विभाग ने पोशाक मद में प्रति कामगारों को दो हज़ार पाँच सौ रुपये दिया था। इसके बाद यहाँ पर चलिए लॉकडाउन में भी गरीब बना सकेंगे अपना मकान, इसके बारे में भी जान लेते हैं। राज्य में लॉकडाउन के दौरान भी गरीबों के घर बन सकेंगे, इन लोगों के आवास निर्माण में पैसे की कमी आड़े नहीं आएगी। खास बात यह है कि ऐसे गरीब भी सरकारी सहायता से अपना मकान बना पाएंगे जिनके पास खुद की ज़मीन भी नहीं है। दरअसल राज्य सरकार ने ऐसे लोगों को पहचान का काम पहले से ही शुरू कर दिया था। सरकार ने इन लोगों को आवास निर्माण के लिए जरूरी भूखंड खरीदने के लिए भी पैसे उपलब्ध कराए थे, लेकिन कोरोना आपदा शुरू होने के बाद सारा काम रुक गया था। अब सरकार की हिदायत के बाद ऐसे गरीब भूमिहीन लोगों को प्राथमिकता के आधार पर अपना मकान बनाने के लिए प्रोत्साहित किया गया है। ग्रामीण विकास विभाग ने मुख्यमंत्री वासस्थल क्रय योजना और प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत इन गरीबों को मकान बनाने के लिए पैसा देना शुरू किया है। इन लाभुकों को वासस्थल योजना के तहत साठ हजार दिए गए हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एक लाख बीस हजार रुपये दिए जाएंगे। इस योजना में अब तक बारह सौ चौहत्तर गरीबों का चयन कर उन्हें निबंधित कर लिया गया है। इससे इसमें सात सौ छियालीस परिवारों को आर्थिक सहायता दे दी गई है। इस पैसे से चयनित लोग अपना मकान शुरू कर सकते हैं। निर्माण सामग्री उपलब्ध कराने के लिए जिला स्तर पर चयनित स्थानीय वेंडरों को कह दिया गया है कि इस योजना के तहत सबसे अधिक लाभुक मुजफ्फरपुर में है, वहां एक सौ सैंतालीस लाभुक को पैसे मिल चुके हैं। कटिहार में छियासठ, भागलपुर में तिरसठ और समस्तीपुर में उनचास, मधेपुरा में सैंतालीस परिवारों को पैसा मिल गया है। निर्माण सामग्री पहुंचने के बाद अगले सप्ताह से काम भी शुरू हो जाएगा। जिन बारह सौ चौहत्तर गरीब परिवारों का चयन निबंधन किया गया है उनमें से अनुसूचित जाति जनजाति के छः सौ चौवन, अल्पसंख्यक एक सौ चौंतीस और अन्य वर्गों के चार सौ छियालीस गरीब हैं। तो फ्रेंड्स, यह था बिहार सरकार की तरफ से बड़ा जो निर्णय है। यहाँ पर गरीबों को, जो मजदूर है, गरीब मजदूर, कारपेंटर हो या राजमिस्त्री हो या चाहे वो मजदूर हो, जिनका निबंधन हुआ है, उनको बिहार सरकार की तरफ से पचपन सौ रुपये चिकित्सा मद के लिए और पोशाक मद के लिए सालाना जो राशि सरकार की ओर से दी जाती है, यह लाभ कोरोना संकट को लेकर जल्द से जल्द मिलने वाला है। तो इस यदि आप लोगों का भी निबंधन हो चुका होगा, यदि मजदूर, राजमिस्त्री या इस सब चीज़ में, तो आपको भी इस पचपन सौ रुपये राशि का लाभ मिलेगा, जो कि चिकित्सा मद तथा पोशाक मद के लिए होगा।
तो फ्रेंड्स, हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। फ्रेंड्स, अंत में आप लोगों ने अभी तक हमारे channel the point of study को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कृपया सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन का बटन अवश्य दबा दे ताकि हमारे जो भी इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। अंत में आप सभी मित्रों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।